अगर आते संग ही आपने इस वीडियो पे लाइक और कमेंट कर दिया तो कंग्रेचुलेशन, आप जीत चुके हो फ्री में पचास रुपए। अगर आपका पहले दस कमेंट में नाम आता तो फ्री में पचास रुपए मिल जाएंगे। अगर और अगर आप नहीं जीते तो घबराने की जरूरत नहीं है, आपके लिए एक और गिव है। वीडियो में कहीं भी दो सवाल पूछूंगा, उस सवाल के सही सही जवाब जो देगा, जो विनर होगा उसको दो सौ रुपए तक मिलेगा, तीन यूजर्स को फ्री में छह सौ रुपए तक, ठीक है। तो हो गया। तो आपको उसके लिए करना क्या है, वीडियो पूरा देखना, आपको विनर है जो आपको बता दिया जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहीं पे विनर्स अनाउंस होंगे और आपको टेलीग्राम आपको आपके कमेंट का रिप्लाई भी कर दूंगा। अगर आप जीतोगे तो आप उसमें ध्यान रखना, अगर ज़्यादा लेट करोगे तो विनिंग अमाउंट नहीं दे पाऊंगा, तो जल्दी से जल्दी आप ध्यान रखना अगर आप विन करते हो। तो भाइयों चलते हैं सीधा इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो हेलो गाइस, स्वागत है आपके एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो भाइयों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जो मैच नंबर 58 खेला जाएगा आईपीएल का। तो भाई आईपीएल यहाँ पे ऑलमोस्ट एंड पे आ चुका है और ये वीक है जो कल से स्टार्ट होगा, कल से बोलो डिसाइडिंग वीक है, प्ले ऑफ की रेस बोल सकते हो, ठीक है। तो दोनों टीम्स की बात करूँ, लखनऊ सुपर जायंट्स यहाँ पे पांचवें स्थान पे और हैदराबाद यहाँ पे है नाइन्थ पोजीशन पे, ठीक है। तो भाई दोनों टीम्स के लिए जीतना ज़रूरी है, ज़्यादा ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हैदराबाद के लिए, क्योंकि दस में से चार हैं तो ग्यारह में से पाँच मैच हो जाएंगे, तो काफ़ी टीम्स के साथ यहाँ पे मैच हो जाएगा। तो बहुत तगड़ा मैच होने वाला, बहुत इंपॉर्टेंट मैच है, वैसे ही हमारी बहुत तगड़ी वीडियो होने वाली है। तो आपको करना क्या, आपको वीडियो पूरा अंत तक देखना है और बने रहना है वीडियो में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भाई पिच रिपोर्ट की बात करूं, देखो पिच के हिसाब से ना बहुत ज़्यादा हाई स्कोरिंग है, एक मिड एवरेज स्कोरिंग ग्राउंड है यहाँ पे, ठीक है। तो उस हिसाब से यहाँ पे देखो पेसर्स को इनिशियल ओवर्स में हल्का फुल्का हेल्प मिलता, उतना नहीं मिलता, लेकिन जो कटर्स वाले बॉलर्स है ना उनको हेल्प मिलेगा और स्पिनर्स को जरूर से हेल्प मिलेगा, और जो बैट्समैन है टेक्निकल साउंड उनको जरूर मिलेगा, और स्पेशली नई जो पावर प्ले में बैटिंग करते हैं उनके लिए ज़्यादा बेहतरीन है। तो आपको आपकी टीम में वही होना चाहिए कि आप पावर प्ले नई गेंद वाले ज़्यादा फोकस करो, या तो फिर बहुत अच्छे बैट्समैन है जो, ठीक है, उसके बाद आप स्पिनर्स पे फोकस कर सकते हो। तो ये आपका अपनी टीम के लिए बंदे उठाने पे फोकस रहना चाहिए, ठीक है। तो देखो भाई मैं टीम के अकॉर्डिंग ही बताऊंगा आपको ज़्यादा, आपको क्योंकि ग्राउंड का बताने बताने का यहाँ पे फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आपने कौन सा भाई कुछ पढ़ाई करनी है, आपको टीम बनानी है। मैं तो पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग सब चीज़ के अकॉर्डिंग आपको आपके प्लेयर्स बताऊंगा कि कौन से प्लेयर्स आपके लिए बेहतर बेहतर है। तो यही होता है स्टैट्स, ठीक है। बाकी इन्फॉर्मेशन तो जितनी दो उतनी कम है, ठीक है, तो आपको समझना है। आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे ग्राउंड स्टैट्स की बात करें, 69 मैचेस खेले गए हैं जिसपे एक सौ पैंसठ का लगभग एवरेज स्कोर रहता है। बैटिंग फर्स्ट ने 32 जीते हैं, बैटिंग सेकंड ने 36 जीते हैं। वही है, थोड़ा विकेट स्लो हो जाता है तो इतना आपको ज़्यादा फर्क नहीं दिख रहा है। बाकी यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट भी ठीक ठाक चलता है, तो टॉस पे डिपेंड ज़रूर रहेगा क्योंकि ड्यू फैक्टर थोड़ा आ जाता है तो उसके वजह से यहाँ पे रहता है, बाकी उतना फर्क नहीं पड़ता। तो स्कोरिंग पैटर्न की बात करूं, बिलो डेढ़ सौ पैंतीस बार बना, देखो, ठीक है, आपको यहीं से अंदाजा हो जाएगा। 152, 169 दस बार, 172, 189 दस बार, अबव 190 चौदह बार।
तो देख सकते हो कम स्कोर रहता है और कम स्कोर जहाँ पे रहता है मतलब स्पिनर्स का गेम स्पिनर्स गेम में आता है तभी रहता है, वरना पेसर्स को इतने रन नहीं रुकते हैं, पेसर्स को हमेशा रन पड़ते रहते हैं, वो सिर्फ विकेट्स लेके जाते हैं ज़्यादातर डेथ ओवर में, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखना। बॉलर स्टैट्स देखोगे यहाँ पे टोटल मैच 69 जिसमें से 387 विकेट्स पेसर्स ने लिए हैं, स्पिनर्स ने 173 ली हैं। लेकिन यहाँ पे मैं बता दूँ स्पिनर्स गेम में आते हैं तो ये जो क्वालिटी स्पिनर्स है उनको जरूर रखना। लेकिन एक और बात बता दूँ, देखो यहाँ पे ना जो दोनों टीम्स हैं उनकी बैटिंग लाइनअप स्ट्रॉन्ग है एज कंपेयर टू बॉलिंग, ठीक है। तो बैटिंग की अगर स्ट्रॉन्ग है तो आपको एक अच्छा मैच जरूर दिख सकता है बैटिंग के मामले में। रिसेंट मैचेस देखोगे के के आर ने 170 रन बनाए, एस आर एच हार गई, डी सी ने 144 बनाए, वो भी चेज नहीं हुआ। छह विकेट्स, छह विकेट यहाँ पे देखोगे तो पहले मैच में 12 पेसर्स ने, दूसरे में चार, सॉरी स्पिनर्स को चार, और दूसरे मैच में छः छः दोनों पेसर्स और स्पिनर्स को मिली, ठीक है। तो ये कुछ लेखा जोखा रहा है। बाकी क्वालिटी बैट्समैन यहाँ पे अच्छा कर सकता है, नहीं वरना यहाँ पे बॉलर्स को जरूर से मदद रहती है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे हेड टू हेड की। दो ही मैचेस हुए हैं, दोनों लखनऊ सुपर जायंट्स ने जीते हैं, हैदराबाद ने नहीं जीते हैं। तो ये मैच दोनों टीम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अच्छा मैच हो सकता है, ठीक है। तो अब लगभग जो मैचेस होंगे नीचे वाली टीम्स के टॉप थ्री को छोड़ के, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट ही हैं सबके लिए, ठीक है। बाकी एल एस जी का एक पॉइंट ज़्यादा है क्योंकि वो हार गई, आ, हार गई बोल रहा हूँ, उनका मैच सी एस के के अगेंस्ट यहाँ पे रद्द हो गया था, वरना वो हार भी सकती थी जीत भी सकती थी, तो आप कुछ भी बोल सकते हैं, एक पॉइंट कम है ज़्यादा कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है। बाकी ये बात होगी यहाँ पे हेड टू हेड के भी डायरेक्टली चलते हैं टीम्स पे, टीम्स की बात करेंगे। पहले बात करेंगे हैदराबाद की। यहाँ पे हैदराबाद की बात करूँ, सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से अनमोलप्रीत सिंह को मौका मिल रहा है, अभिषेक शर्मा को साथ में ओपन करने का मौका मिल रहा है। दोनों टीम्स, दोनों प्लेयर्स का मैं बताऊँ, दोनों पंजाब के ही हैं, ठीक है। पंजाब के लिए एक साथ खेलते हैं यहाँ पे, पंजाब के लिए अच्छा कर रहे हैं दोनों। बाकी दोनों ही अच्छे प्लेयर्स हैं, ठीक है, ऐसी बात नहीं है, दोनों बहुत तगड़े प्लेयर्स हैं। अभिषेक शर्मा का तो आपको पता ही है भाई, अंडर 19 वर्ल्ड कप से जब शुभमन गिल के साथ इनका क्या तगड़ा नाम हुआ था, ठीक है। तो लास्ट मैच में अनमोलप्रीत सिंह ने अच्छा किया था और यहाँ पे एसआरएच ने हैदराबाद के अगेंस्ट चेज कर लिया था, ठीक है। तो आपको याद होगा Abhishek Sharma as well as Anmolpreet Singh ने बहुत अच्छा किया था। उसके बाद त्रिपाठी आते हैं, त्रिपाठी ने भी लास्ट मैच में 47 की अच्छा किया, क्लासेन ने भी 26 किया। लास्ट मैच के अकॉर्डिंग ये बैटिंग ऑर्डर था। मार्करम थोड़ा नीचे आए थे। उसके बाद ग्लेन फिलिप्स ने बहुत अच्छा कैमियो खेला था, जो आपको याद होगा राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ संदीप शर्मा ने नो बॉल डाल दी थी ग्लेन फिलिप्स ही थे, उन्होंने सात बॉल में पच्चीस करे थे लगभग, ठीक है। अब्दुल समद, सॉरी लास्ट में तो अब्दुल समद था, ग्लेन ग्लेन फिलिप्स ने मैच बनाया था, अब्दुल समद ने किया था फिनिश। उसके बाद मार्को जेंसन है, अच्छा गेंदबाजी कर रहे हैं, अच्छा यहाँ पे कर रहे हैं, लेकिन लास्ट मैच में काफ़ी महंगे थे। मयंक मार्कंडे बहुत अच्छा कर रहे हैं, मयंक मार्कंडे का अच्छा सीजन जा रहा है, लेकिन लास्ट मैच में महंगे थे, लेकिन अच्छा कर रहे हैं, अच्छा कमबैक कर सकते हैं। तो तीन पंजाब के प्लेयर्स हो गए भाई इस टीम में। भुवनेश्वर कुमार आपको पता ही है, इनका बताने की जरूरत नहीं है, और टी नटराजन आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं क्योंकि स्लोअर्स वगैरह अच्छी फेंकते हैं। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे यहाँ पे प्लेयर स्टैट्स की। अनमोलप्रीत सिंह देखोगे हेड टू हेड में एक मैच खेले हैं, इकतीस रन किए, रिसेंट फॉर्म लास्ट मैच में एक ही खेले थे, तैंतीस रन किए थे। अभिषेक शर्मा यहाँ पे अच्छा कर रहे हैं, अच्छा ताबड़तोड़ पारी, अच्छा स्टार्ट देके जा रहे हैं। रिसेंट फॉर्म में देखोगे दो तीन मैचेस में दो अर्धशतक हैं। राहुल त्रिपाठी का देखोगे लास्ट मैच में अच्छा करा। हेनरिक क्लासन यहाँ पे कंसिस्टेंटली अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रहे हैं। एडन मार्करम भी आप देखोगे एक आधी इनिंग अच्छी खेले हैं। Glenn Philip head to head फ़िलहाल खेले नहीं है। रिसेंट फॉर्म में एक पारी खेले जिसमें यहाँ पे इन्होंने पच्चीस रन राजस्थान के अगेंस्ट करे थे। अब्दुल समद लास्ट मैच के हीरो मार्को जेंसन है, उतना कंसिस्टेंटली अच्छा नहीं कर पा रहे, थोड़े महँगे साबित हो रहे हैं। मयंक मार्कंडे एक अच्छी पिक रहेंगे, भुवनेश्वर कुमार कंसिस्टेंटली एक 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 विकेट तो ले ही रहे हैं। बाकी टी नटराजन इंपॉर्टेंट पिक रह सकते हैं क्योंकि अच्छी खासी स्लोअर बॉल्स डालते हैं और अच्छा यॉर्कर भी डालते हैं, तो कल के विकेट पे ज़रूर से शायद से अच्छा साबित हो सकते हैं आपके लिए। टी नटराजन एक अच्छी पिक हो सकती है। तो आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे दूसरी टीम लखनऊ सुपर जायंट्स की। तो भाई के एल राहुल जब से बाहर चले गए हैं तो उसके बाद यहाँ पे इन्होंने ट्राई करा था मनदीप सिंह को, नहीं मनदीप सिंह को नहीं यार, किसको ट्राई करा था, I forgot यार, ठीक है चलो। एनीवेज काइल मेयर्स को यहाँ पे कंसिस्टेंटली मौका मिल रहा है। काइल मेयर्स ने ही क्विंटन डिकॉक की जगह रोक रखी थी, लेकिन अभी इन्होंने एक कॉम्बिनेशन बनाया जिसमें यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को भी रख रहे हैं। दीपक क्विंटन, काइल मेयर्स और क्विंटन डिकॉक अच्छा कर रहे हैं। लास्ट मैच में आप देखोगे तो काइल मेयर्स जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन क्विंटन डिकॉक ने बहुत ताबड़तोड़ पारी खेली थी, ठीक है, बहुत अच्छा करा था क्विंटन डिकॉक ने, ठीक है। काइल मेयर्स जल्दी तो नहीं आउट हुए थे, मतलब कुछ शायद फोर्टी कुछ रन किए थे समथिंग, याद नहीं है एग्जैक्ट, ठीक है। बाकी उसके बाद तो भाई एकदम झड़ी लग गई नीचे, सब कुछ कर ही नहीं पाए। दीपक हुड्डा, मार्कस स्टोइनिस कुछ नहीं कर पाए। दीपक हुड्डा ने बहुत निराश किया, आपको बाहर बैठते हुए नजर आ सकते हैं दीपक हुड्डा। बाकी मार्कस स्टोइनिस है, ठीक ठाक सीजन चल रहा है। निकोलस पूरन थोड़ा आके यहाँ पे स्लो डाउन हो गए, वरना अच्छा कर रहे थे। आयुष बडोनी वहीं पे इनको मौका मिला था, उन्होंने ग्यारह बॉल में इक्कीस रन शायद किए थे लास्ट मैच में, नीचे आए थे, तो इस बार में ऊपर में बैटिंग मिल सकती है। वहीं पर स्वप्निल सिंह को मौका दिया गया था। उसके बाद करुणाल पांड्या कैप्टन खुद बहुत नीचे आए थे, बॉलिंग करते हैं। रवि बिश्नोई है यहाँ पे इंपॉर्टेंट पिक है, विकेट टेकर है। मोहसिन खान इंपॉर्टेंट विकेट टेकर है यहाँ पे। अवेश खान आपको दिख जाएंगे जो कि अच्छे हिट the deck वाले बॉलर बोल सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, प्लेयर स्टैट्स की बात कर लेता हूँ, आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। तो काइल मेयर्स का देखोगे यहाँ पे लास्ट मैच में अच्छा खेले थे। Quinton de Kock last match में ही पहला मैच खेले इस सीजन का और सत्तर रन कर दिए, हेड टू हेड अच्छा है। बाकी दीपक हुड्डा का देखोगे यहाँ पे छह इनिंग में इक्यानवे रन है, रिसेंट तो बहुत ज़्यादा बेकार है भाई, बहुत ज़्यादा बेकार सच में। मार्कस स्टोइनिस देखोगे तो बीच में अच्छा कर रहे थे लेकिन फिर से स्लो डाउन हो चुके हैं। वहीं पे निकोलस पूरन का सेम बोला तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, इनकी टीम को यहाँ पे सेटलमेंट करनी पड़ेगी। उसके बाद आयुष बडोनी अच्छा कर रहे हैं, वरना इनकी टीम भाई गिर जाएगी अगर मिडल ऑर्डर नहीं करेगा। स्वप्निल सिंह को मौका मिला था, करुणाल पांड्या है यहाँ पे ठीक ठाक कर रहे हैं, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन रवि बिश्नोई अच्छा है पिक और मोहसिन खान अच्छी विकेट टेकिंग ऑप्शन है। अवेश खान को लास्ट मैच में मौका मिला, एक विकेट लिया था, ठीक है। तो सॉरी तो ये बात हो गई यहाँ पे लखनऊ सुपर जायंट्स की। तो अगर इनको जीतना तो इनके मिडल ऑर्डर को काफ़ी अच्छा करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यार दोनों टीम्स का बैटिंग ऑर्डर कुछ खास नहीं है, लेकिन ना सॉरी बॉलिंग लाइनअप कुछ खास नहीं है, बैटिंग ऑर्डर ठीक ठाक है। आगे बात करेंगे गिव की, ठीक है। आपको बताना है how much score will Quinton de Kock score in this match, इस मैच में क्विंटन डी कॉक कितना स्कोर करेंगे और who will be the highest wicket taker in this match, सबसे ज़्यादा विकेट्स कौन लेगा, कैसे कमेंट करना आप सबको पता ही है। अगर गलत कमेंट होगा तो डिस्क्वालिफिकेशन है, दोनों कमेंट सही होने चाहिए, वरना तभी प्राइस मिलेगा, वरना प्राइस नहीं मिलेगा। आगे बढ़ेंगे, बात कर लेंगे टीम की। फिर से याद ला दूं, फाइनल टीम तो नहीं है, फाइनल टीम टेलीग्राम पे ही मिलेगी, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी के अभी जाओ ज्वाइन कर लो। एक लाख से ऊपर लोग जुड़ चुके हैं, वहीं पे आपको फाइनल टीम दे दी जाएगी। तो फिलहाल के लिए टीम देख सकते हो, क्विंटन डी कॉक है यहाँ पे, हेनरिक क्लासेन है, राहुल त्रिपाठी है, अभिषेक शर्मा है, आयुष बडोनी को रखा है इनकी जगह Quinton de sorry Nicholas Pooran को जरूर से रख सकते हैं। एडन मार्करम है, Kyle Mayers, Marcus Stoinis, T Natarajan important है, मार्कंडे इंपॉर्टेंट है, वहीं पे मोहसिन खान भी अच्छे विकेट टेकिंग गेंदबाज हैं। Captain Quinton captaincy Quinton de Kock को दिया मैंने, वाइस कैप्टनसी एडन मार्करम को दिया, जिनके कंधों पे बहुत बड़ी जिम्मेदारी होगी अपनी टीम को जिताने की। तो फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिल जाएगी, जरूर से ज्वाइन कर लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देना। मैंने आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लिया, दस मिनट में काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बता दी हैं। तो यही था आज की वीडियो में, बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में भाइयों, तब तक के लिए good luck and good bye.